नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ एसपी शर्मा। आप देख रहे हैं green garden channel. Green garden channel में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा hibiscus flower plant की repotting अभी आप August month में कैसे करेंगे। लास्ट वीडियो में मैंने आप लोगों को शेयर किया था ये hibiscus flower plant और मैंने बताया था इसका repotting हम जल्दी करेंगे और repotting की वीडियो आप लोगों को मैं शेयर करूंगा। देखिए मेरे फ्लावर प्लांट एक आठ इंच की पॉट में है। देखिए एक प्लास्टिक की आठ इंच की पॉट में है। बाजू में और एक फ्लावर प्लांट है गुड़हल यानी कि hibiscus फ्लावर। देखिए कितने शानदार खिला हुआ है। ये भी एक आठ इंच की पॉट में है और इसकी जो लीफ है, लीफ में हल्का सा क्लोजेज है, यानी कि आयरन डेफिशिएंसी है थोड़ा सा। नो प्रॉब्लम, एक बार चिलेटेड आयरन दे दूंगा, सही हो जाएगा। अभी हम एक दस इंच की पॉट में repotting करेंगे। एक प्लांट की repotting करके मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। ये जो प्लांट है इसका repotting करूंगा और इसके लिए एक दस इंच की साइज़ की एक हम प्लास्टिक की पॉट लेंगे। ये देखिए मैंने एक दस इंच की प्लास्टिक की पॉट लिए है और इसका ड्रेनेज होल मैंने अच्छा से कवर कर दिया है। कुछ शिंडर है मेरे पास, बड़े बड़े टुकड़े के शिंडर है, शिंडर से किया है। आपके पास अगर मिट्टी के गमले के टूटा हुआ टुकड़ा है तो उससे आप ड्रेनेज होल कवर करें। मेरे पास नहीं है, शिंडर है, शिंडर से कवर किया है। इसके बाद हम जो सॉइल तैयार करेंगे, सॉइल के बारे में भी कुछ आप लोगों को बता देता हूँ। मैं हमेशा आप लोगों को शेयर करते रहता हूँ कि पॉट में जब भी कोई भी फ्लावर प्लांट या फ्रूटिंग प्लांट लगाएंगे, पॉट में प्लांट ग्रो करेंगे तो आपको थोड़ा सा सैंडी सॉइल लेना है। आपका अगर सैंडी सॉइल होगा तो पॉट में लंबे समय तक पानी होल्ड नहीं करेगा और आपको अच्छा रिजल्ट देगा। मैंने जो सॉइल मिक्सर तैयार किया है, ये सॉइल के साथ 50 परसेंट सॉइल है। आप लोग स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, 50 परसेंट सॉइल है, 25 परसेंट सैंड है, 25 परसेंट कंपोस्ट है। ये हो गया 100 परसेंट। आप बोलेंगे 50 परसेंट कैसे लेंगे? आप कोई भी एक कंटेनर से नाप लीजिए, उसी कंटेनर को मान लीजिए कितना होना चाहिए, एक कंटेनर होगा। आप मान लीजिए एक दस इंच की पॉट के लिए सॉइल तैयार करेंगे तो कोई एक कंटेनर ले लीजिए, सिक्स इंच की एक पॉट लीजिए, या जैसे भी कंटेनर होगा उसी हिसाब से आप काउंट कर सकते हो। जितना आप लेंगे सॉइल उसका आधा सैंड और आधा कंपोस्ट तो हो जाएगा। और ये जो सॉइल हमने तैयार किया है, ये सॉइल के साथ हमने दो चम्मच दिए हैं नीमखली, एक चम्मच एसएसपी यानी कि सिंगल सुपर फॉस्फेट, और एक मुट्ठी हमने मिलाए हैं इसमें, ये मुट्ठी से एक मुट्ठी मिलाए हैं हॉर्न मिल, आधी मुट्ठी बोन मिल, ये हमने इसके साथ मिला दिए हैं। मिलाने के बाद हमारी जो सॉइल है, सॉइल काफ़ी अच्छा हो चुके हैं। स्क्रीन के ऊपर सब चीज़ लिखा हुआ है, आप देख पा रहे हैं। और बहुत ही अच्छा से मिक्स कर लेंगे। आप अगर सॉइल को पहले से तैयार कर लेंगे, जैसे मैंने बताया इसी प्रोसेस से आप अगर सॉइल तैयार कर लेंगे और 10 दिन के लिए थोड़ा सा पानी की स्प्रे करके हल्का सा मॉइस्ट करके ढक के रख देंगे कहीं, और 10 दिन बाद उसको फिर से निकाल लीजिए। निकालने के बाद थोड़ा सा हवा लगने दीजिए और इसके बाद एक आध घंटा बाद या दो घंटा बाद आप अगर repotting करेंगे तो आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। ये सॉइल मैंने पहले ही तैयार कर लिया था और देखिए कितना भुरभुरा सॉइल है, बहुत ही अच्छा सॉइल है। ऐसी सॉइल आपका होना चाहिए। अब ये फ्लावर प्लांट को हमको निकालना है। निकालने के लिए आप लोग कई बार ऐसे खींच के निकालते हो, ऐसा ना करें। छोटे प्लांट है, बड़े प्लांट अगर होता है तो खींच के निकलना सही रहता है, तब भी चारों साइड से थोड़ा सा लूज करके उसके बाद आप खींचेंगे तो अच्छा से निकल के बाहर आएगा। छोटा प्लांट है, हम क्या करेंगे, ये देखिए उंगली ऐसे रखेंगे और पॉट को ऐसे पलटा देंगे और वॉल के ऊपर ले जाके इसको ठोकर मार देंगे, ऐसे पलटा देंगे, वॉल के ऊपर ले जाके ऐसे पलटा के ठोकर मारेंगे। कहाँ पर? ये प्लास्टिक की पॉट में। तो ये हमारी फ्लावर प्लांट मेरा हाथ लेके ऊपर आ जाएगा और कोई भी रूट बाउल डिस्टर्ब नहीं होगा। चलिए मैं ये फ्लावर प्लांट को निकाल के लेकर आता हूँ। और एक बात ध्यान रखिएगा, कभी भी आप अगर repotting करते हो, आपका सॉयल हल्का सा ड्राई हो जाए, उस टाइम आप अगर repotting करेंगे तो आपका रूट बाउल बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं होगा। जैसे मेरे सॉयल अभी गीली है क्योंकि बीच बीच में बारिश होते रहता है, तो नो प्रॉब्लम, तब भी मुझे करना है, लेकिन आप रिस्क मत लीजिएगा। उसमें रूट बाउल अगर टूट जाएगा तो आपका प्लांट मुरझा सकते हैं। फ्लावर प्लांट को मैंने निकाल लिया, जैसे मैंने बताया वैसे ही निकाला है। और देखिए इसका जो रूट है काफ़ी शानदार रूट है, और भी ज़्यादा रूट इसमें हो जाएंगे। जैसे ही हम इसका repotting कर देंगे न्यू सॉइल आ जाएगा और इसमें अच्छा से अच्छा रूट डेवलप्ड हो जाएगा। अब ये जो पॉट है, पॉट में कुछ सॉइल हमको फिल कर देना है, हल्का सा एक लेयर डाल देंगे। ये देखिए कुछ सॉइल हमने डाल दिए हैं और डालने के बाद हल्का हाथों से हमने फैला दिए हैं। हमेशा ही ध्यान रखना है आपको, आप जब भी सॉइल तैयार करेंगे सॉइल वेल ड्रेन्ड होना चाहिए। वेल ड्रेन्ड मीन्स जब भी पानी डालेंगे पानी ड्रेनेज हो जाए, उसी हिसाब से आप अगर सॉइल तैयार करेंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा। इसके बाद हम ये फ्लावर प्लांट को पॉट के ठीक बीचों बीच बैठा लेंगे।
ये देखिए पॉट के ठीक बीचों बीच हमने बैठा दिए हैं और इसके बाद चारों साइड से हम सॉइल फिल कर देंगे। हमको अच्छा से सॉइल डाल देना है, चारों साइड से हम डालेंगे सॉइल। आप लोग हमेशा ही कहते रहते हैं, आप लोग अगर एक बार repotting कर लिए तो आपकी फ्लावर प्लांट मुरझाया जाते हैं, लेकिन मेरे फ्लावर प्लांट मुरझाएगा नहीं। कितनी भी सनलाइट होगा, सनलाइट में भी मैं रख लूँगा, इसके बाद भी नहीं मुरझाएंगे, क्योंकि मैंने तो रूट बाउल इसका बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं किया है। तो ऐसे ही इसका जो रूट बाउल है इसको आपको डिस्टर्ब बिल्कुल भी नहीं करना है। तब आप कभी भी कोई भी मौसम में repotting करेंगे, गर्मी की टाइम हो, ठंडे की टाइम हो, बारिश की टाइम हो, आपकी फ्लावर प्लांट कभी भी मुरझाएगा नहीं, स्ट्रेस में नहीं आएगा, कभी नहीं आएगा। अभी अगर बारिश भी होंगे तो हम बारिश में रखेंगे, अगर धूप भी निकलेगा तो तब भी धूप में ही, यानी कि खुले आसमान के नीचे ही हम ये फ्लावर प्लांट को रखेंगे। देखिए अभी हमने सॉइल से फिल कर दिए हैं। अब एक टूल्स लेंगे, टूल्स की हेल्प से कुछ प्रेस कर देंगे सॉइल को, ऐसे करके साइड से, ताकि कोई भी बड़े-बड़े एयर बकेट ना रहे और सॉइल सभी जगह पर जाके सेट हो जाए। ये देखिए मैंने प्रेस कर दिए। इसके बाद हल्का सा सॉइल और भी चाहिए है। चारों साइड में हम सॉइल फैला देंगे।
और इसके बाद हम इसमें इतना जगह गैप रखेंगे ताकि हम कम से कम पौन लीटर पानी, साढ़े सात सौ एम एल पानी इसमें दे सकते हैं। साढ़े सात सौ एम एल से एक लीटर पानी इसमें हम दे सकते हैं एक बार में। इसी हिसाब से हम इस, इसके जगह खाली रखेंगे, ये पॉट खाली रखेंगे। देखिए हमने पौन इंच, एक इंच से कम है, ये पौन इंच करीब हमने खाली रख दिए हैं। इतना ही आपको खाली रखना है। इसके बाद हम वाटरिंग करेंगे। फर्स्ट टाइम हम जब भी वाटरिंग करेंगे अच्छा से वाटरिंग करेंगे। पॉट के ड्रेनेज होल से पानी पासेस हो जाना चाहिए। आराम से हम पानी डाल देंगे। ये मेरा एक लीटर का बकेट था और देखिए ऑलमोस्ट साढ़े सात सौ एम एल पानी इसमें आ चुके हैं। ये पानी आप धीरे धीरे बैठेंगे और जब तक नीचे की ओर बैठेगा नहीं और ड्रेनेज होल से पासेस नहीं होगा तब तक हम पानी डालते रहेंगे। ये देखिए पानी कितनी जल्दी नीचे की ओर बैठ चुके हैं। एक लीटर पूरा डाल दिए हैं और, और भी हम डाल देते हैं कुछ पानी। हमने ऑलमोस्ट डेढ़ लीटर पानी डाल दिए हैं। ये देखिए नीचे की ओर बैठ चुके हैं और ड्रेनेज होल से पासेस होना स्टार्ट हो चुके हैं। एक बार हम प्लांट को ऐसे करके हिला देंगे ताकि कोई भी गैप हो सॉइल में पूरे जगह पर सेट हो जाए। ऐसे ही करके आपको repotting करना है दोस्तों। कोई भी क्वेरी है आप लोग कमेंट्स बॉक्स में जाके कमेंट्स कर सकते हो, आप लोगों को पूरा कमेंट्स की आंसरिंग किया जाएगा। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया है और अगर पसंद आते हैं तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब जरूर कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना। Thanks for watching.